इंदरो साउथ की फिल्मों का क्रेज देश के साथ विदेश में भी बढ़ता जा रहा है कुछ दिन पहले निर्देशक लोकेश वे कंगराज की फिल्म लियो का ट्रेलर रिलीज होने के बाद से ही इसके एडवांस टिकेट बुकिंग की रफ्तार देज हो गई थी खाड़ी देशों समेत अमेरिका, कैनेडा और यूके में टिकेटों की एडवांस बुकिंग भारत से बहुत पहले ही शुरू हो गई थी अब जबके फिल्म 19 अक्टूबर को रिलीज होने के लिए तयार है तो वही विदेशों से भी फिल्म के लिए जबरदस्त ख़बर आ रही है फिल्म ट्रेट मीडिया में आई ख़बरों के मताबिक एक यूरोपिय देश में फिल्म के 50,000 टिकेटों की एडवांस बुकिंग हो गई है जो की तमिल फिल्मों के लिए एक रिकॉर्ड है हिंदी में भी लियो का इंदिजार हो रहा है और इसकी मुख्य वज़ा है संजयदत संजयदत फिल्म में मुख्य विलिन की एहम भूमिका निभा रहे है इस फिल्म के साथ वो तमिल इंडॉस्ट्री में अपना पहला जब्यो करने ज़ा रहे है फिल्म में संजदत के सामने फिल्म के हीरो तमिल स्टार दलपती विजय होंगे वहीं फिल्म तमिल के साथ तेलुगू, मल्यालम, कंणड और हिंदी में भी रिलीस करने की तयार है संजदत से पहले साथ के फिल्म केजी एफ टू में अपनी खलनाई के से रंग जमा चुके हैं देरे देरे वो साथ में अपनी फैन फॉलोइंग बढ़ा रहे हैं लियो के बारे में कहा जा रहा है कि फिल्म देश के साथ विदेश में भी शांदार शुरुवात के लिए तयार है तमिल नाडू में 14 अक्टूबर से बुकिंग शुरू होने की खबर है सबके निगाहे तमिल नाडू से फिल्म के पहले दिन के कलेक्शन पर है उम्मिद है कि ये एक्शन ड्रामा फिल्म बॉक्स ओफिस पर नए रिकॉर्ड बनाएगी यूके में लियो के डिस्ट्रिब्यूटर ने गोशना की है कि वहां फिल्म के 50,000 टिकन बीची जा चुके है योके में फिल्म के बुकिंग काफी पहले ही शुरू की गई थी आपको पता दे कि ये फिल्म वहां किसी भी तमिल फिल्म की तुलना में ओपनिंग के मामले में रिकॉर्ड बनाचुए वैसे पिछले दिनों में फिल्म के आउडियो लॉंच कारिकरम की रद होने से निराश्टे लेकि निर्माताओं ने कहा कि वो जल्दी एक सर्प्राइज ला रहा है कहा जो आ रहा है कि टीम विजय के एक भाशन वाला वीडियो रिलीज करेगी